हाय गाइस, आप लोगों का मेरे चैनल में फिर से स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं एक वीडियो, जो वीडियो है पतंजलि जो वीडियो है पतंजलि shilajit की। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, ये पतंजलि shilajit है, 20 ग्राम लिक्विड वाला है, ये टैबलेट नहीं है। और इसका प्राइस है नाइन्टी फोर रुपीज़। और बात करें इसकी यूज़ की, तो आप इसे पाँच साल तक बिना किसी टेंशन के यूज़ कर सकते हैं। ये पतंजलि का shilajit दो उनमें आता है, एक तो लिक्विड होता है और एक टैबलेट होता है। तो मैं तो आप लोगों को रिकमेंड करूँगा आप लिक्विड वाला ही लें, क्योंकि टैबलेट आती हैं टेन, तो वो तो आपकी दस दिन में ख़त्म हो जाएंगी और ये आपका ज़्यादा दिनों तक चलेगा। और इसे आप ले कैसे सकते हैं, तो देखिए, एक से दो ड्रॉप विद मिल्क इवनिंग और मॉर्निंग में ले सकते हैं, या फिर अपने फिजिशियन से भी पूछ सकते हैं। और ये बेनिफिशियल है यूरिनरी डिसऑर्डर में। बीस ग्राम इसकी नेट क्वांटिटी है और ये पतंजलि की दिव्य फार्मेसी है, उसने बनाया है। और बात करें अब जैसे विंटर्स आ गई हैं, तो मुझे, मुझे जहाँ तक आइडिया है और मैंने जैसे यूज़ किया है, तो इस हिसाब से ये आपको सर्दियों में यूज़ करने में बेनिफिट रहेगा। गर्मियों में इसे लेने से बचें। वो लोग तो बचें जिनकी, जिनका शरीर गर्म होता है, मतलब बहुत से लोगों को गर्मी होती है शरीर के अंदर, तो वो तो इसे गर्मी में लेने से बचें। अब बात करें तो मैं इसके अंदर का आपको लिक्विड दिखा देता हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, ये बिल्कुल ब्लैक सा एक लिक्विड है इसके अंदर और उसकी स्मेल है बहुत। अभी इन्होंने कहा एक से दो ड्रॉप, तो मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कैसे इसे यूज़ करना है। तो आप ऐसे देखिए, ऐसे एक ड्रॉप लिया, उसके बाद आप इसे पानी में डाल दीजिए।
कमाल देखिए, एक ही ड्रॉप में पूरे पानी का क्या कैसा कलर कर दिया। इसे आप लोग ऐसे ही अच्छे तरीके से तरीके से घुमा सकते हैं। यही काम आप अपने दूध के साथ भी कर सकते हैं। दूध में इसे डालोगे तो बिल्कुल कॉफ़ी में कन्वर्ट हो जाएगा आपका दूध। पर मेरी एक टिप है, दूध को मीठा करके ही पिएं ताकि आप लोगों को टेस्टी लगे। अगर आप बिना मीठा किए दूध पिएंगे तो गारंटी है कि आप लोगों को इसका टेस्ट अच्छा नहीं लगेगा। आज की वीडियो में बस इतना ही था। अगर मेरी वीडियो आई हो पसंद तो वीडियो को करें Like, Channel को करें Subscribe, प्रेस करें बेल आइकन को, वीडियो को शेयर करें। एंड आप लोगों का इस प्रोडक्ट के रिव्यू से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन में जाके मेरे से पूछ सकते हैं। Thanks to.